अपने चार साल के बेटे की हत्या के आरोप में जेल में बंद सूचना सेठ का उनके ex-husband Venkataraman के साथ पहली बार आमना-सामना हुआ। सूचना सेठ के पूर्व पति Venkataraman Calangute police station पे अपना बयान दर्ज कराने पहुंचे थे। इस दौरान जब दोनों का आमना-सामना हुआ तो करीब पंद्रह मिनट की मुलाकात हुई और खूब बहस हुई। आइए पूरा केस और बातचीत विस्तार से बताते हैं। आज तक के दिव्येश सिंह की रिपोर्ट के मुताबिक Police स्टेशन में जब दोनों का आमना-सामना हुआ तब Venkataraman ने गुस्से में पत्नी सूचना सेठ से पूछा कि तुमने बेटे का मर्डर नहीं किया तो किसने किया। इस पर सूचना सेठ ने चुप्पी साध ली और कोई जवाब नहीं दिया। वेंकट बार-बार सूचना को उनके बेटे का कातिल बोलते रहे, लेकिन उसने हर बार इस आरोप से इनकार किया। इतना ही नहीं, घटना के लिए उन्होंने वेंकट को ही जिम्मेदार ठहरा दिया। Police स्टेशन में दोनों की बहस हुई और दोनों एक दूसरे पर ही आरोप लगाते रहे। बातचीत के दौरान सूचना हर बात के लिए वेंकट को जिम्मेदार बताती रही। पुलिस पूछताछ के दौरान Venkataraman ने यह भी बताया कि जिस वक्त उनके बेटे की हत्या हुई उस समय वो किसी काम से इंडोनेशिया में थे। पुलिस से बेटे की हत्या की सूचना मिलने के बाद वो नौ जनवरी को देश लौटे और दस जनवरी को बेंगलुरु पहुंचकर उसका अंतिम संस्कार किया। सूचना सेठ और Venkataraman ने दो हज़ार दस में लव मैरिज की थी। दो हज़ार उन्नीस में उन्हें एक बेटा हुआ, लेकिन दो हज़ार बीस आते आते पति पत्नी में झगड़ा होना शुरू हो गया। Venkataraman के वकील ने कहा कि पिछले करीब एक साल से बेंगलुरु के फैमिली कोर्ट में बच्चे की कस्टडी को लेकर केस चल रहा था। इस दौरान कोर्ट लगातार Venkataraman के फेवर में फैसला सुना रहा था। नवंबर दो हज़ार तेईस में अदालत ने बच्चे के पिता से हर रविवार घर पर मिलने की उसे अनुमति दी। Venkataraman के वकील के मुताबिक सूचना सेठ किसी भी कीमत पर यह नहीं चाहती थी कि उनका बेटा अपने पिता से मिले। सूचना सेठ ने पांच हफ्ते तक कोर्ट के आदेश को टाला और बेटे को उसके पिता से नहीं मिलने दिया और जिस दिन बच्चे की हत्या हुई उस दिन उसे पिता से मिलवाने के लिए सूचना सेठ ने जगह और समय तय किया था, लेकिन जब Venkataraman ने उससे संपर्क किया तो उसका फोन बंद आने लगा। इसके बाद Venkataraman को पुलिस के द्वारा अपने बेटे की हत्या की जानकारी मिली। अब आपको ये भी बता दें कि आखिर इस पूरे मामले का खुलासा कैसे हुआ। छह जनवरी को सूचना सेठ अपने चार साल के बेटे के साथ गोवा आई थी। इसके बाद उसने आठ जनवरी को होटल से चेकआउट किया था। सूचना सेठ के होटल से चेकआउट करने के बाद हत्या का खुलासा उस समय हुआ जब हाउसकीपिंग स्टाफ को सफाई के दौरान खून के धब्बे मिले। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। इसके बाद पुलिस ने सबसे पहले होटल के सीसीटीवी फुटेजेस को खंगाला, जिसमें सूचना चेक इन करते वक्त तो अपने बच्चे के साथ आती दिख रही थी, लेकिन आठ जनवरी को जब वो अपने बेटे के बिना सर्विस अपार्टमेंट से बाहर निकली तब पुलिस को इस बारे में शक हुआ। पुलिस हरकत में आई और सूचना की तलाश तेज की गई। आठ जनवरी को karnataka के चित्रदुर्ग में बीच रास्ते में ही उसे गिरफ्तार कर लिया गया और चार साल के मासूम की हत्या की जांच अभी चल रही है। Goa Police ने इससे पहले बारह जनवरी को क्राइम सीन रिक्रिएट किया था। Goa Police हत्यारोपी सूचना सेठ को लेकर उस सर्विस अपार्टमेंट पहुंची जहां वारदात को अंजाम दिया गया। हालांकि सूचना पुलिस से लगातार कह रही है कि उसने अपने बेटे की हत्या नहीं की। अब इस केस में जो भी अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। ये सारी जानकारी मेरी साथी सुप्रिया ने जुटाई थी। मेरा नाम सोनल है। आप क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए The Lallantop देखते रहिए। शुक्रिया।